दोस्तों, क्या आप चाहते हो कि आपके व्हाट्सएप का last seen blue tick, double tick hide हो जाए, शो ना हो, ताकि आप देर रात तक व्हाट्सएप पे ऑनलाइन रह सको, किसी से चैट कर सको और इस बात की खबर आपके कुछ खास लोगों को ना हो, जैसे कि आपके पापा, आपके बड़े भैया या आपकी गर्लफ्रेंड नंबर दो। अगर आप ऐसा चाहते हो तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखो, ये वीडियो आपके काम की है। तो हेलो गाइज, मेरा नाम है Raja, Tech Laundry के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपका भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और comment दबा कर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले ओपन करेंगे gb whatsapp. यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में जो थ्री डॉट दिया हुआ है इसको क्लिक करेंगे, जीबी सेटिंग्स में जाएंगे, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाएंगे। यहाँ पे देखिए फ्रीज लास्ट सीन दिया हुआ है, इसको ऑन करते ही हमारा लास्ट सीन हाइड हो जाएगा। हाइड हो जाएगा मतलब फ्रीज हो जाएगा। अभी जो चार दस जो लास्ट सीन शो कर रहा होगा बस वही शो करेगा घंटों, जब तक आप इसको ऑफ नहीं करोगे यही शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है please restart WhatsApp for changes to take effect. तो आपको व्हाट्सअप को ऑफ करना होगा, तब जाकर ऑफ करके फिर से ऑन कीजिएगा तो ये इफेक्ट काम करेगा। चलिए अब दूसरे में आते हैं प्राइवेसी। यहाँ पे देखिए प्राइवेसी लिखा है, कॉन्टैक्ट लिखा है, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है hide blue ticks, hide second tick, hide blue microphone, hide typing, hide recording. तो यहाँ से अगर आप सारे को चेक कर देते हैं इस तरह से ओके कर देते हैं तो ये सारे कॉन्टैक्ट्स में अप्लाई हो जाएगा। आपके मोबाइल में जितना भी कॉन्टैक्ट है सब में ये अप्लाई हो जाएगा। इसलिए यहाँ से हम नहीं करेंगे, हम कस्टम प्राइवेसी डालेंगे। तो वो कैसे होगा चलिए दिखाते हैं। बैक जाएंगे। अब देखिए यहाँ होम स्क्रीन पर हम आ गए। यहाँ पे देखिए जाकिर टेलीनॉर है, इसमें हम वो प्राइवेसी डालेंगे, कस्टम प्राइवेसी। तो कैसे होगा चलिए दिखाते हैं। इसके फ़ोटो पे क्लिक करेंगे डीपी में। यहाँ पे देखिए राइट साइड में नीचे में आई का जो बटन है इसमें क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर में देखिए कस्टम प्राइवेसी का ऑप्शन आ गया है। इसको ऑन करते ही वो सारे ऑप्शन आ जाएंगे। इसको ऑन करते हैं। यहाँ पे देखिए hide blue tick, hide second tick, hide blue microphone, hide typing, hide recording, hide view status and anti delete messages, इतने सारे ऑप्शन हैं। हमको सिर्फ दो चाहिए, तो हाइड ब्लू टिक और हाइड सेकेंड टिक, ये हम कर देंगे। आप यहाँ पे सबको चेक कर दीजिएगा, क्योंकि अगर सामने वाले का भी gb whatsapp होगा तो वहाँ पर आप जैसे किसी को टाइपिंग करोगे किसी के लिए तो वहाँ पे शो होगा कि आप टाइप कर रहे हो, इसलिए आपकी चोरी पकड़ी जाएगी। इसलिए आप सबको चेक कर दीजिएगा। यहाँ पे ओके करेंगे, सबसे नीचे में जो दिया है बटन ओके मारेंगे। अब चलिए इस व्हाट्सअप को हम बंद कर देते हैं। अब खोलते हैं वो व्हाट्सअप जिसके लिए हमने प्राइवेसी डाला है। तो ये हमारा रेगुलर व्हाट्सअप है जिसके लिए हमने प्राइवेसी डाला है, इसको ओपन करेंगे। ये देखिए ये सलमान खान का जो डीपी लगा हुआ है इसी पे हमने प्राइवेसी डाला है, जाकिर जियो सेल्फ। इसको ओपन करेंगे, इसको मैसेज करेंगे एक।
यहाँ देखिए मैंने मैसेज कर दिया है, यहाँ पे शो हो रहा है सिंगल टिक, जबकि हमको नोटिफिकेशन आ चुका है दूसरे व्हाट्सअप का। तो इस व्हाट्सअप को बंद करेंगे, सिंगल टिक शो हो रहा है, डबल टिक भी शो नहीं हो रहा है, ब्लू टिक भी शो नहीं हो रहा है। चलिए इस व्हाट्सअप को हम ओपन करेंगे। ये देखिए हमने मैसेज पढ़ लिया, अभी चार बज के चौदह मिनट हो रहा है, मैंने मैसेज पढ़ लिया है। व्हाट्सअप ओपन करेंगे फिर से वो वाला, यहाँ देखिए लास्ट सीन शो हो रहा चार बजकर दस मिनट का, जबकि अभी चार बजकर चौदह मिनट में हम वहाँ पे ऑनलाइन हुए थे। और यहाँ जो हमने मैसेज किया था ये सिंगल टिक ही शो हो रहा है, ब्लू टिक भी नहीं हो रहा है, डबल टिक भी नहीं हो रहा। तो ये है gb whatsapp का कमाल। इसके जो फीचर्स हैं वो थोड़े अलग होते हैं। हालांकि ये थर्ड पार्टी ऐप है, इसको मैं यूज़ करने की सलाह नहीं दूंगा, वरना आपका डाटा चोरी होने का बहुत बड़ा रिस्क रहता है। लेकिन gb whatsapp के कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं जो रेगुलर व्हाट्सएप में नहीं होते हैं। तो दोस्तों आपने देखा किस तरह से आप अपना gb whatsapp में blue tick, double tick, last seen freeze कर सकते हो। एक चीज़ यहाँ पे नोट कीजिएगा कि जो लास्ट सीन है वो सबके लिए अप्लाई होगा, किसी के लास्ट सीन के लिए आप कोई कस्टम प्राइवेसी नहीं डाल सकते, किसी एक के लिए नहीं डाल सकते। बाकी ब्लू टिक डबल टिक आप किसी एक के लिए डाल सकते हो कस्टम प्राइवेसी की मदद से। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगला वीडियो मैं जल्दी लेकर आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।